Welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी इंस्टेंट मिर्च के अचार की रेसिपी। आप इसको मिनटों में बना सकते हैं और ये काफ़ी लंबे टाइम तक जो है चलता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इंस्टेंट मिर्च का अचार, बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे मिर्चें ले ली हैं जिनको धोकर अच्छी तरीके से पोंछ कर सुखा लिया है। इसके बाद हम इसमें से जो है अच्छी सी मिर्चें छांट लेंगे। उसके बाद हम मिर्च के बीच में इस तरीके से कट लगाएंगे। आप चाहें तो मिर्च को डायरेक्टली दो स्लाइड्स में भी कट कर सकते हैं या फिर और भी छोटा इसको कट कर लें, ये आपकी चॉइस पर डिपेंड करता है। बट इस तरीके से जब आप बनाएंगे और इसके अंदर जब मसाला जाता है तो इसका फ्लेवर बहुत ज़्यादा इन्हेंस हो जाता है। तो मैंने यहाँ पर सारी मिर्च को अच्छे तरीके से बीच से कट कर लिया है। तो जैसे कि कच्ची आम्बी का मौसम चल रहा है तो मैंने यहाँ पर दो छोटी वाली कच्ची आम्बी ले ली है। इससे अचार जो है इसका तीखापन कम हो जाता है और थोड़ी सी खटास ऐड हो जाती है, जिससे ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। और और अगर आप ये ऐसे टाइम पर बना रहे हैं जब मार्केट में आम अवेलेबल नहीं है तो आप आमचूर पाउडर इस्तेमाल करेंगे। तो मैंने यहाँ पे डाला है धनिया, सौंफ और सरसों, ये सभी दो दो टेबल स्पून है। और ये जो है मेथी दाना, ये एक टेबल स्पून है, क्योंकि मेथी दाना थोड़ा सा कड़वा होता है इसीलिए हमने इसकी क्वांटिटी भी यहाँ पे कम रखी है। इसके बाद हम इसको अच्छे तरीके से भूनेंगे जब तक इसमें से मॉइस्चर ख़त्म ना हो जाए। हमें इसको जो है किसी कलर लाने के लिए नहीं भूनना है, बस हल्का सा जो है इसमें से जो पानी मॉइस्चर होता है उसको हटने तक हम इसको भून लेंगे, ताकि जो मसाले हैं वो बहुत ही अच्छे से पिस जाएं और उनका फ्लेवर थोड़ा सा इन्हेंस हो जाए। तो हम मसालों को दो मिनट के लिए भून लेंगे। तो देखिए सभी मसाले बहुत ही अच्छे तरीके से भुन चुके हैं। अब हम इनको ठंडा कर लेंगे। तो मसाले ठंडे हो चुके हैं। अब हम इसे एक ग्राइंडर जार में डालकर इसका एकदम बारीक सा पाउडर बना लेंगे। बहुत ज़्यादा बारीक नहीं करेंगे, हल्का सा दरदरा रखेंगे हम। देखिए मैंने इसको एकदम दरदरा सा पीस कर रेडी कर लिया है। बारीक भी है, दरदरा भी है, बहुत ज़्यादा एकदम पाउडर नहीं है। तो इसके बाद स्टार्ट करते हैं प्रोसेस। अब हम सेम पैन लेंगे, उसमें डालेंगे मस्टर्ड ऑयल और थोड़ा सा उसमें डालेंगे सरसों के दाने, लगभग एक टेबल स्पून, और हम इसमें डालेंगे हींग दो चुटकी। इसके बाद हम इसको अच्छे से चला देंगे यहाँ पर। अब हम इसमें डालेंगे हरी मिर्चें जो हमने कट करके रखी थी और आम भी जो हमने कट कर ली थी। हम इसको अच्छे तरीके से यहाँ पर भूनेंगे जब तक मिर्चें हल्की हल्की सी पक ना जाएं। इनका जो छिकल है वो हल्का हल्का सा डॉटेड हो जाएगा आपको। तो ये देखिए हरी मिर्चें भुनकर एकदम तैयार हो चुकी है। इनका जो छिकल है वो हल्का सा डॉटेड हो चुका है। बस अब हम इसमें जो हमने मसाले पीस कर तैयार किए थे वो सभी मसाले इस टाइम पर हम इसमें ऐड कर देंगे।
और इस मसाले के अलावा हम इसमें मिलाएंगे हल्दी आधा टेबल स्पून, लाल मिर्च पाउडर आधा टेबल स्पून। इससे इसका कलर बहुत ही अच्छा आ जाता है, इसलिए हमने यहाँ पर इसमें हल्दी भी ऐड कर दी है। अब हम नमक डाल देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग। नमक जो है हल्का सा ज़्यादा डलता है क्योंकि आपको पता है जितने भी अचार होते हैं उनमें नमक जो है थोड़ा सा ज़्यादा डालते हैं। तो मैंने यहाँ पर थोड़ा सा जो है आमचूर पाउडर भी ऐड कर दिया है क्योंकि आम मेरे पास सिर्फ दो ही थे और बहुत ज़्यादा खट्टे भी नहीं निकले ये, तो मैंने थोड़ा सा आमचूर पाउडर भी डाल दिया है। इसके बाद हम इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे ताकि सभी मसाले जो है मिर्चों पर अच्छे तरीके से कोट हो जाएं। तो देखिए मिर्चें भी पकी हुई थी, मसाले भी भुने हुए थे, तो उसको पकने में बिल्कुल भी ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। लगभग एक से डेढ़ मिनट में ये पककर एकदम रेडी हो चुकी है। अब हम इसको सर्व कर लेते हैं। आप चाहें तो इस मसाले को जो है पीस कर भी रख सकते हैं। जब भी आपका मन करे फटाफट से मसाला निकालें और मिर्चें कट करके इंस्टेंट जो है मिर्च का अचार रेडी कर लें। पराठे के साथ, पूड़ी के साथ ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। मेरे पास तो ये मसाला हमेशा रेडी रहता है। जब भी मुझे समझ नहीं आता कि क्या पकाना है, मैं फटाफट से ये जो है मिर्चें रेडी कर लेती हूँ। ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती हैं। आप इसको एक बार ज़रूर ट्राई करें, ये डेफिनेटली आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएंगी। तो इस तरीके से जो है मैंने यहाँ पे इसको पराठों के साथ में सर्व किया था। पराठे और ये वाला मिर्च का अचार बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त लगता है। वैसे तो आप इसको किसी भी दाल चावल, पूड़ी सब्जी, रोटी किसी के साथ भी खा सकते हैं, बट अगर ऐसे लेयर वाले पराठे और ये अचार मिल जाए ना तो मज़ा आ जाता है ब्रेकफास्ट में। तो आप इसको ज़रूर बनाएं और अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you.